जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे Class 8 का 3.1 का क्वेश्चन नंबर 7। तो इसमें हम देख लेते हैं, हमें एक आकृति दी गई है, ये देखिए, इसमें ये वाला कोण है 30 और यहाँ है 90 और ये y हमें निकालना है, x निकालना है और z निकालना है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए x प्लस नब्बे बताया गया है 180। 180 का मतलब रेखीय जोड़। तो देखिए हम इस आकृति को देख लेते हैं। ये देखिए, ये एक सीधी रेखा है, इस तरफ से हम देखेंगे और इस पे ये दोनों कोण बन रहे हैं, ठीक है। ये सीधी रेखा है और इस पे x प्लस नब्बे एक सौ अस्सी, क्योंकि रेखीय जोड़, रेखा पे कोण बन रहे हैं ना, इसलिए रेखीय जोड़। तो x प्लस नब्बे हो जाएगा 180, ठीक है। ये देखिए, तो x is equal to x plus नब्बे is equal to one eighty, ठीक है। तो x को यहीं छोड़ देंगे, 90 वहाँ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो 180 में से 90 गया तो 90, यानी कि x की वैल्यू आ गई 90। अब y कह रहा है, y निकालना है हमको, ठीक है। तो अब देखिए ये y, ये y हमको निकालना है, तो ये दोनों इसके अंतः सम्मुख कोण हैं, ठीक है। तो जो इन दोनों का जोड़ होगा वो हमारा y होगा। Y के अंतः सम्मुख कोण हैं 90 और 30, तो इन दोनों का जोड़ जो होगा वो होगा y का मान, ठीक है। ये बाह्य कोण है और ये दोनों इसके अंतः सम्मुख कोण हैं, तो इन दोनों को हम जोड़ देते हैं तो हमारी y की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। Y is equal to तीस प्लस नब्बे, यानी कि अंतः सम्मुख कोण, ठीक है। तो y हो गया हमारा 120। अब z देख लेते हैं, ये देखिए ये z है, ठीक है। फिर से देखिए रेखा पे बन रहे कोण हैं, तो ये हो रहा है रेखीय जोड़, ओके, रेखीय जोड़ हो रहा है, इसलिए z plus thirty is equal to one eighty, क्योंकि ये बन रहा है रेखीय जोड़, तो z हो जाएगा वन एटी माइनस थर्टी, तो क्यों? क्योंकि रेखीय जोड़, ठीक है। तो 180 में से 30 गया तो z आ गया हमारा 150, है ना, क्योंकि ये 30 का था और पूरा हमारा रेखीय जोड़ होने के कारण 180 का है। तो 180 में से यदि हम 30 निकाल देते हैं तो ये हो जाता है हमारा 150, यानी कि z की वैल्यू आ गई 150। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सबसे पहले इसकी आकृति को हम देख लेते हैं, ठीक है। ये एक चतुष्कोण है। चतुष्कोण में हमें तीन कोण दिए हैं, ये 120, ये 80 और ये 60। ए हमें निकालना है, ठीक है। ये चतुष्कोण है, चतुष्कोण में तीन वैल्यूज़ दी गई हैं और ए हमें निकालना है। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले हम ए का माप निकाल लेते हैं। चतुष्कोण के अंदर के कोण का माप जो होता है वो 360 डिग्री होता है, ठीक है। चतुष्कोणों के जो चारों कोण अंदर के होते हैं उनका जोड़ होता है 360, ठीक है। तो हमारे सभी कोण हम ले लेंगे, 60 प्लस 80 प्लस 120 plus A is equal to 360, ठीक है। तो ये देखिए हमने वैल्यूज़ रखते हुए यहाँ पे सॉल्व करना शुरू किया है। ये तीनों कोण और ये ए इज़ इक्वल टू 360, ठीक है। इन सबको हम जोड़ेंगे तो हमारा हो जाएगा 260, यानी कि ए प्लस 260। अब 260 को हम आर एच एस पे लेके जाएंगे तो ये प्लस का है, यहाँ हो जाएगा माइनस का। 360 में से 260 को माइनस करेंगे तो आएगा 100, यानी कि ए आ गया हमारा 100, ठीक है। ये जो ए था ये आ गया हमारा 100, ठीक है। अब इस आकृति को आप ध्यान से देखिए, क्योंकि ये 100 आ गया, ठीक है। अब ये रेखा है और ये इस पे दो कोण बन रहे हैं, रेखीय जोड़ 180 का, ठीक है। ये रेखा है, इस पे ये दो कोण बन रहे हैं, ठीक है, रेखीय जोड़ 180। अब देखिए इस पे ये रेखा है, इस पे ये दो कोण बन रहे हैं, यानी कि 180 रेखीय जोड़। इधर भी सेम चीज़ है, ये रेखा है, इस पे ये दो कोण बन रहे हैं, रेखीय जोड़, इसका मतलब 180। अब इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। ये देखिए, ये देखिए x plus one twenty is equal to एक सौ अस्सी। कहाँ है हमारा x? ये रहा। X plus one twenty is equal to one eighty, because रेखीय जोड़, ये रेखा है, इस पर ये कोण बन रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया 180 रेखीय जोड़। अब इसको हम आर एच एस पे लाएंगे तो हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी, एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस को माइनस करेंगे तो x is equal to आ जाएगा सिक्सटी, ओके। अगला है y प्लस एट्टी। अब देखिए y वाला देख लेते हैं एक बारी। ये देखिए ये रेखा है, इस पे ये दो कोण बन रहे हैं, रेखीय जोड़, ठीक है। रेखीय जोड़ का मतलब वन एटी, तो वन एटी में से अस्सी को माइनस करेंगे तो आ जाएगा हंड्रेड। ये देखिए y plus eighty is equal to one eighty, रेखीय जोड़, तो अस्सी को हम उस तरफ लेके जाएंगे तो माइनस का हो जाएगा, एक सौ अस्सी में से अस्सी गया तो हंड्रेड, यानी कि y आ गया हमारा हंड्रेड, ठीक है। अब z देख लेते हैं, ये हमारा z है, ये रेखा है, इस पे ये दो कोण बन रहे हैं, रेखीय जोड़ का मतलब है वन एटी, ठीक है। ये रेखा है, इस पे ये दो कोण बन रहे हैं, ये हो गया हमारा रेखीय जोड़। रेखीय जोड़ का मतलब वन एटी, तो वन एटी में से यदि हम सिक्सटी को माइनस करेंगे तो आ जाएगा हमारा z, जो कि वन ट्वेंटी आएगा, ठीक है।
ये देखिए z plus sixty is equal to one eighty, क्योंकि रेखीय जोड़ है, साठ को हम उस तरफ लेके जाएंगे, हो जाएगा माइनस का, तो 180 में से 60 गए तो हुआ 120, यानी कि z आ गया हमारा 120, ठीक है। अब देख लेते हैं w और a, है ना, तो w और a, तो ये हमारा a आया था 100, देखिए इस रेखा पर ये दो कोण बन रहे हैं, मतलब 180, ठीक है। तो 180 में से 100 को माइनस करेंगे तो 80 आ जाएगा, यानी कि W हमारा 80 आ जाएगा। ये देखिए W plus अस्सी is equal to one eighty, क्योंकि रेखीय जोड़ है। 100 को आर एच एस पे लाएंगे, प्लस का था माइनस का हो जाएगा। 180 में से यदि हम 100 को माइनस करेंगे तो आएगा 80, यानी कि W की वैल्यू आ गई 80, ठीक है। चारों हमारे इसमें रेखीय जोड़ थे। देखिए ये रेखा पे दो कोण, इस रेखा पे दो कोण 180, इस रेखा पे ये दो कोण 180 रेखीय जोड़, और इस रेखा पर ये दो कोण यानी कि रेखीय जोड़ 180, ठीक है। अब हम सभी कोणों का जोड़ हमें कितना चाहिए, कितना होता है, 360 बताया गया है ना, तो एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं। यानी कि x plus y plus z plus w सभी की वैल्यूज़ यहाँ रख देंगे, 60 प्लस 100 प्लस 120 प्लस 180, सभी को टोटल करने पर जो हमारा आंसर आ रहा है वो आ रहा है 360, ठीक है। तो thank you very much. जय हिंद, जय भारत।